Welcome to Sourav Samajik all rounder channel. Sourav Samajik all rounder channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी नहीं दबाए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें।
तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पलक झपकते ही आपको याद हो जाएंगे।
चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज मैं बताऊंगा पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। ये जो चैप्टर है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सिर्फ ये Class 9th के लिए नहीं है। आप अगर कंपटीशन एग्जाम की भी तैयारी करते हैं तो पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन इसी से रिलेटेड बहुत सारे Objective Question आते हैं। अगर आपका पूरी तरह से तैयारी है तो आप चेक कर सकते हैं कि ये जो बताया गया है कितना आपसे हल होता है और कितना नहीं होता है। ध्यान दीजिए। तो आज मैं बताऊंगा पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। पिछला वीडियो में मैंने बता चुके हैं, 1 से 9 नंबर तक पिछला वीडियो में मैंने बता चुका हूं। इसका नीचे में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया होगा, आपको शुरू से इसका शुरू का वीडियो आपको देखना बहुत ही अनिवार्य है। अगर आप ये शुरू वाला वीडियो नहीं देखते हैं तो यहाँ पर आपको समझने में काफ़ी परेशानी हो सकती है, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप नहीं भी देखते हैं तो पहले आप देख लीजिए, अगर आप समझ जाते हैं तो ठीक है, अगर समझने में कोई भी बात परेशानी रह चुकी है तो ये सब वीडियो को आप एक बार अवश्य ही देख लें। तो आज मैं बताऊंगा, क्वेश्चन है किसी घन के विकर्ण की लंबाई 6 सेंटीमीटर है तो घन का आयतन क्या होगा। बिल्कुल आसान है, एगो मैं बताऊंगा तो आप ऑटोमेटिक अपने आप कोई भी हिसाब आ जाएगा इस चैप्टर से। तो मैं वादा के साथ बोल रहा हूं कि आपसे मिस नहीं जाएगा और जब आप एग्जाम दे के आइएगा तो आप पर खुशी का माहौल छा जाएगा। तो पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी आप लोगों को लाना है 90 पार मार्क्स, वो भी मैथ में। मैं सिर्फ पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा आयतन का ही वीडियो नहीं बनाया हूँ, लगभग बहुत सारा इस चैनल पर वीडियो उपलब्ध होगा। हर क्लास का 8 9 10 11 12 BA BSc लगभग हर विषय का वीडियो उपलब्ध होगा और इससे रिलेटेड सारा का सारा Objective Question मैंने सोल्व कर चुका हूँ। प्रायिकता से लेके मिलान चिन्ह से लेके सारा रचना, हीरोन के सूत्र से, वृत्त जितना भी है, समांतर चतुर्भुज, चतुर्भुज, त्रिभुज, ठीक है, रेखा एवं कोण, निर्देशांक ज्यामिति, जितने भी चैप्टर मैथ में है, दो चार वाले बहु रैखिक समीकरण, बहुपद, संख्या पद्धति, सारा का सारा मैं एक भी Objective Question को नहीं छोड़ा हूं और आपको सही रूल रेगुलेशन और ट्रिक के साथ बताया हूं ताकि आप मैथ में फुल में फुल मार्क्स ला सकते हैं। ये नहीं कि मैं चार को बता दिया हूं इसको नहीं बताया हूं, ऐसा कोई बात नहीं है। जो भी मैं चैप्टर बताता हूं आपको पता होगा, आप वीडियो जाकर देख सकते हैं, जो भी चैप्टर मैं बताता हूं उसका सारा का सारा मैं सोल्व करके ही बताता हूं। नहीं तो बहुत लोगों ने कमेंट कर देंगे या फिर बहुत लोगों के माइंड में चलने लग जाएंगे कि हो सकता है वो नहीं जानता होगा। अरे रियल वाली बात है, अगर जो जानेगा तो सारा का सारा सोल्व करके बताएगा, एगो बताएगा एगो छोड़ दिया, ऐसा कोई बात नहीं होना चाहिए। तो चलिए ध्यान दीजिए, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। किसी घन के विकर्ण की लंबाई 6 सेंटीमीटर है तो घन का आयतन क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल आसानी तरीका से बनाना है आपको।
पिछला वीडियो में मैंने तीन सूत्र बताया था, घन के विकर्ण की लंबाई और घन का आयतन, ये सब सूत्र बताया था, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि घन का विकर्ण रूट थ्री ए होता है या ए रूट थ्री भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, एक ही बात है। पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर ए स्क्वायर, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल सिक्स ए स्क्वायर और आयतन हो जाएंगे ए क्यूब। तो अब ध्यान दीजिए आपको कैसे हिसाब बनाना है। तो क्वेश्चन है किसी घन के विकर्ण की लंबाई छह सेंटीमीटर है तो घन का आयतन क्या होगा। ध्यान दीजिएगा, कोई भी चीज पहले आपको पूरी तरह से क्लियर माइंड करके ही समझना है ताकि आपको पूरी तरह से समझ में आ सके। तो घन का विकर्ण सबसे पहले लिखना है, ठीक है, इसका आंसर मैं सोल्व कर रहा हूं। घन का विकर्ण, विकर्ण, घन का विकर्ण क्या होते हैं आपको पता होगा। घन का विकर्ण की लंबाई कितना दिया हुआ है, सिक्स, सिक्स है, ठीक है। घन के विकर्ण की लंबाई क्या है, सिक्स सेंटीमीटर। तो घन का विकर्ण होते हैं रूट थ्री ए बराबर सिक्स, यहाँ तक आप समझ गए हैं। तो ए बराबर हो जाएंगे, ए बराबर हो जाएंगे छः ऊपर और ये वाला रूट थ्री कहाँ आ जाएंगे, नीचे। ये चीज़ आपको पता होगा कि अगर टू एक्स बराबर छः रहते हैं तो एक्स बराबर क्या हो जाते हैं, छः। लिखा तो जाता है, यहाँ से यहाँ लिखा जाता है एक्स बराबर छः, और ये वाला टू जो होता है कहाँ हो जाता है, ये वाला टू हो जाता है पीछे से आता है तो नीचे। इसी प्रकार यहाँ पर ए बराबर क्या हो जाएंगे, छः ऊपर रूट थ्री नीचे। अब क्या करना है, मैं आप लोगों को ट्रिक बता देता हूँ। रूट थ्री, एक चीज़ ध्यान देना है आपको, सब दिन यानी लाइफ टाइम के लिए काम देंगे कि रूट थ्री गुना रूट थ्री होते हैं थ्री, ठीक है, और रूट हटा देंगे, तीन गुना तीन हो जाएंगे नौ, चार गुना चार हो जाएंगे सोलह, लेकिन रूट लगा देंगे, रूट लगा देंगे, ठीक है, चार गुना चार हो जाते हैं सोलह, लेकिन रूट लगा देंगे तो हो जाएगा चार ही हो जाएगा, रूट चार गुना रूट चार चार हो जाएगा। जब एक चीज ध्यान देना है यहाँ पर कि अगर रूट थ्री गुना रूट थ्री थ्री होते हैं, ठीक है, रूट थ्री गुना रूट थ्री जब थ्री होते हैं, ठीक है, यहाँ पर ध्यान दीजिए कि रूट थ्री को गुना करेंगे रूट थ्री से तो सिर्फ थ्री होता है, रूट थ्री को थ्री से गुना करेंगे तो थ्री होगा। क्या थ्री को नहीं लिख सकते हैं रूट थ्री गुना रूट थ्री? बिल्कुल लिख सकते हैं। जब रूट थ्री गुना रूट थ्री को थ्री लिख सकते हैं तो थ्री को रूट थ्री गुना रूट थ्री लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये दोनों बराबर हैं, इसको इधर इसको इधर कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी प्रकार क्या करना है ध्यान दीजिए, बस अगर समझ गए तो पहले छह को क्या लिखेंगे, तीन गुना दो लिखने से क्या आ जाते हैं छः, तीन गुना दो लिखने से छः आ जाते हैं, और नीचे क्या है रूट थ्री, ठीक है। तो ए बराबर हो जाएंगे तीन को क्या लिख सकते हैं रूट थ्री गुना रूट थ्री, ठीक है। तीन को क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर मैं बता चुका हूँ कि तीन को आप रूट थ्री गुना रूट थ्री भी लिख सकते हैं। तो तीन को लिख दिए रूट थ्री गुना रूट थ्री, गुना टू और नीचे लिख दिए रूट थ्री, ठीक है। थ्री थ्री कट गया, रूट रूट कट गया, क्या बच गए, ए का मान हो जाएंगे टू रूट थ्री। अब क्या बोल रहा है, तो इसका आयतन क्या होगा, आयतन पूछ रहा है, आयतन हो जाएंगे, आयतन का सूत्र हो जाता है ए क्यू, आयतन का सूत्र हो जाएंगे ए क्यू, तो क्या हो जाएंगे, यहाँ ध्यान दीजिए, आयतन हो गया ए क्यू, यानी ए का मान कितना भरना है, टू रूट थ्री, तो ए का मान भर दिए टू रूट थ्री का होल क्यू, तो हो गया दो का स्क्वायर दो गुना दो गुना दो, क्या हो जाएगा, दो का क्यू, दो का स्क्वायर चार होता है, दो का क्यू दो तिया छः, बहुत लोग क्या कर देते हैं, दो तिया छः करके रख देते हैं, नहीं, दो है तीन बार, दो गुना दो गुना दो, दो दुना के चार दुना के आठ। अब क्या है, रूट थ्री का बार है तीन बार, यानी रूट थ्री गुना रूट थ्री गुना रूट थ्री, रूट थ्री, दो गो रूट थ्री के बदले क्या होता है, एगो थ्री होता है, तो आठ गुना दो गो रूट थ्री के बदले होता है एगो थ्री, और इसका जोड़ा नहीं है, ये बेचारा रूट थ्री में ही रहेगा। आठ तिया क्या हो जाएंगे, चौबीस रूट थ्री, ठीक है, जहां पर होंगे चौबीस रूट थ्री, ठीक है, वही होगा इसका आंसर, तो चौबीस रूट थ्री। अब क्या है, सेंटीमीटर आयतन है, तो लिख दिए चौबीस root three centimetre cube answer, तो चौबीस रूट थ्री यहाँ पर इसका आंसर है, यही होगा इसका आंसर। वीडियो थोड़ा सा धुंधलापन आता होगा क्योंकि मैं वीडियो रात में बना रहा हूँ, थोड़ा सा टाइम का अभाव के कारण। अगर एक वीडियो में सात मिनट आठ मिनट लग जाएंगे इस तरह में तो एग्जाम में छूट जाएंगे, लेकिन नहीं, आपको समझना है, समझ जाना है लंबा, लेकिन आपको बनाना है शॉर्ट प्रोसेस से। कोई भी चीज़ आप अपने समझ जाइएगा तो शॉर्ट बनाइएगा। जैसे आप अगर समझ गए तो ग्यारह नंबर देखिए बिल्कुल आसानी से बना लेना है। क्या है, लंबाई कितना दिया हुआ है, विकर्ण की लंबाई किसका है, घन के विकर्ण की लंबाई क्या है, nine root three, nine root three लिख दिए, ठीक है। अब बोल रहा है इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो इसका हो जाएगा सबसे पहले घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, ए रूट थ्री, या फिर लिख सकते हैं रूट थ्री ए बराबर हो जाएंगे नाइन रूट थ्री, ठीक है। तो ए बराबर क्या हो जाएंगे, ए बराबर हो जाएंगे नाइन रूट थ्री बटे root three, root three root three क्या हो गया, कट गया, ए का मान क्या आ गया नाइन, ए का मान आ गया अब नाइन, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, इसका क्या बोलता है, संपूर्ण, संपूर्ण मतलब कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएंगे घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल मैंने क्या लिखाए थे, उसका होगा, देख सकते हैं, ठीक है, सिक्स ए स्क्वायर, ए के मान अब कितना भरना है नाइन, तो लिखेंगे छः गुना नाइन का स्क्वायर बराबर हो जाएंगे छः गुना इक्यासी। अब इक्यासी को गुना करेंगे छः का क्या हो गया छः और आठ छः के अड़तालीस, चार सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर। जहां पर होगा इसका आंसर वही होगा, तो चार सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर। एक घन की भुजा दस सेंटीमीटर है तो आयतन क्या होगा, भुजा कितना दिया गया है ध्यान दीजिए, भुजा दिया गया है ए, भुजा कितना, भुजा को ए बोला जाता है, ठीक है, ए से भुजा से डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो दस सेंटीमीटर, तो घन का आयतन क्या हो जाएगा ए क्यू, यानी कि क्या हो जाएगा दस का क्यू, यानी लिखेंगे दस गुना दस गुना दस, का बार लिखेंगे तीन बार, दस गुना दस गुना दस, इसको गुना करेंगे तो एक देखिए के को जीरो है, एक दो तीन, तो एक दो तीन, तो आयतन में क्यू होता है तो क्यू लगा दिए तो क्या हो गया एक हजार सेंटीमीटर क्यू। तेरह नंबर में लिखा हुआ दो घनों के आयतन में एक अनुपात सत्ताईस का अनुपात है, यानी एक अनुपात सत्ताईस के अनुपात के रूप में है, तो उनका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएंगे, तो ध्यान दीजिए। तो ये चीज में ध्यान नहीं देना है कि दो घन का आयतन है, आपको दोनों घन के आयतन को लिख देना है, ठीक है। दो गो है तो दो बार लिख देंगे, एक बार ए क्यू और बटा लिख दिए ए क्यू, ठीक है। अब बराबर लिख दिए, क्या लिखा हुआ है एक सत्ताईस है, यानी आपको लिखना है एक बटा सत्ताईस, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ए क्यू, क्यू है यानी तीन गो का जोड़ा बनेगा, ठीक है। इसका ट्रिक बता देता हूं कि ए क्यू रहेगा, ए क्यू रहेगा तो हो जाएगा एक का क्यू, तो ये वाला क्यू हट जाते हैं, ठीक है। इसमें हो गया ए क्यू, तो इसमें क्या हो जाएगा सत्ताईस में क्या हो जाएंगे क्यू, तो इसका मतलब हो गए सत्ताईस में यानी क्या हो गया क्यू, क्यू मतलब हो गया इसमें जोड़ा लगा, यानी इसका मतलब हो जाएगा घन में आ जाएगा, ये वाला तीन कहाँ आ जाएगा घन में, ये स्क्वायर हटने पर, स्क्वायर हटाने पर रूट में आता है और रूट हटाने पर स्क्वायर में आता है, लेकिन तीन को हटाने पर घनमूल में आ जाते हैं और ये तीन कट जाते हैं। तो आपको लिखना है साफ अक्षर में ए बराबर रूट एक का घनमूल, ठीक है। फिर लिखना ए बराबर रूट, अब सत्ताईस का क्या हो जाएगा घनमूल, घनमूल में केगो का जोड़ा लगता है तीन गो का, यानी एक को का बार लिखना है तीन बार, एक गुना एक गुना एक करेंगे तो क्या होगा एक ही होगा। और सत्ताईस को कौन पढ़ा में लिखेंगे जो सत्ताईस आ जाएगा, तो तीन गुना तीन गुना तीन, यानी तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस। अब तीन गो के बदले होता है एगो, वर्गमूल में दो गो के बदले एगो होता है, लेकिन घनमूल में तीन गो के बदले एगो होंगे। तो ए बटे ए बराबर हो जाएंगे एक का घनमूल एक और तीन का घनमूल हो जाएंगे तीन, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएंगे, ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर आ गए एक बटा तीन, यानी ए का मान आ गया एक और ए के मान आ गया तीन, यानी एगो के मान आया एक, एगो के मान आया तीन। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएंगे, ध्यान दीजिए, संपूर्ण यानी कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएंगे सिक्स ए स्क्वायर और एगो का हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। सिक्स सिक्स कट गया, यानी एगो का मान क्या भरेंगे, ए में मान भरेंगे, ध्यान दीजिए, एगो में ए का मान भरेंगे एक और एगो में ए का मान भरेंगे तीन, यानी एक का मान हो गया एक का स्क्वायर और एगो हो गया तीन का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिए तीन का स्क्वायर, एक का स्क्वायर हो गया एक और तीन का स्क्वायर हो गया नौ, यानी एक अनुपात नौ आंसर। जहां पर होगा एक अनुपात नो आंसर वही होगा इसका आंसर, तो इसका होगा एक अनुपात नो आंसर। उसके बाद है चौदह नंबर में सेम है, दो घनों के आयतनों का अनुपात एक अनुपात आठ है तो उनके भुजाओं का अनुपात, सिर्फ इसका भुजा का अनुपात बोल रहा है, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल नहीं बोल रहा है, सिर्फ अनुपात निकाल के छोड़ देना है। जैसे इसमें इसका अनुपात निकालें एक अनुपात तीन, बस इतने बनाना है, लेकिन इसका बोलता है पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसलिए मैं बनाया हूँ, ठीक है। तो ध्यान दीजिए चौदह नंबर। तो सबसे पहले लिखना है घन का आयतन, तो घन का आयतन हो जाते हैं ए क्यू, दो गो है तो एगो ए क्यू ए क्यू बटा में क्यों लिखे, क्योंकि ये अनुपात में है इसलिए, तो लिखना है एक बटा आठ, ठीक है। एक बटा आठ, ये वाला क्यू जाएंगे तो समझिए क्यू हो जाएगा, यानी घनमूल का चिन्ह हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा एक का घनमूल और ये हो जाएगा आठ का घनमूल बनाना है। घनमूल में क्या होगा, एक गुना एक गुना एक का जोड़ा बनता है और आठ में क्या हो जाएंगे, दो गुना दो गुना दो का घनमूल लगते हैं, इसमें तीन गो का जोड़ा लगते हैं, ठीक है। तो एक का हो गया एक और दो गुना दो गुना दो का हो जाए हो जाएगा दो, यानी इसका आंसर हो जाएंगे एक अनुपात दो आंसर। जहां पर होगा एक अनुपात दो आंसर वही होगा इसका आंसर। पंद्रह नंबर में किसी घन का प्रत्येक किनारा दुगुना कर दिया जाए तो आयतन क्या हो जाएगा, आयतन कितना गुना हो जाएगा। घन का प्रत्येक किनारा यानी घन का किनारा होता है ए, ठीक है। पंद्रह नंबर में हो गया घन का किनारा हो गया ए, तो क्या बोल रहा है, घन के किनारा को दुगुना कर दिया जाए तो आयतन क्या हो जाएगा, तो आयतन बराबर हो जाएगा, इसको दुगुना कर दिया जाए, घन का किनारा, घन का किनारा क्या लिख दिए, किनारा हो गया ए, इसको क्या कर देना है दो गुना, यानी दो से गुना कर दिए तो क्या हो जाएगा, दो को ए से गुना करेंगे तो हो जाएगा टू ए, ठीक है। तो आयतन क्या हो जाएगा, आयतन बराबर हो जाएंगे टू ए का क्यू, यानी कि हो जाएगा दो दुना के दो दुना के चार दुना के टू ए गुना हो जाएगा टू ए गुना टू ए, समझिए, ठीक है। इसको विस्तार से कर देते हैं, दो दुना के चार दुना के आठ ए का क्यू, यानी इसका कितना हो जाएगा, का गुना हो जाएगा, घन का किनारा हो जाएगा आयतन आठ से गुना, यानी आठ गुना हो जाएगा, आठ गुना, तो यहाँ पर लिख देना है आठ गुना हो जाएगा। सोलह नंबर में सेम क्वेश्चन है, घन का प्रत्येक किनारा को तीन गुना कर दिया जाए, यानी किनारा को किनारा मान के चलिए लिख दिए किनारा को किनारा बराबर ए हो गया, इसको तीन से गुना कर दिया यानी तीन ए हो गया, ठीक ठीक है। तीन को तीन गुना कर दिया जाए तो पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, यानी कि सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा, सिक्स ए स्क्वायर। ए के मान क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएंगे ए का स्क्वायर यानी सिक्स गुना थ्री ए का स्क्वायर, तो सिक्स तो है ही है, ये तो इसका क्षेत्रफल हुआ, ठीक है। कितना गुना ज्यादा हो जाएगा, तो तीन तिया नौ ए का स्क्वायर यानी नौ गुना ज्यादा हो जाएगा, तो इसका क्या हो जाएगा, नौ गुना, ठीक है। अब यहाँ पर है किसी घन के किनारों की संख्या कितनी होती है, तो बोला जा रहा है किसी घन के प्रत्येक किनारों की संख्या कितना होगा, तो बारह होता है। बारह कैसे होगा, ध्यान दीजिए, एक दो तीन चार हो गया। अब यहाँ से इसका पाँच छः सात आठ हो गया, यहाँ पर से हो गया एक नौ एक दस एक ग्यारह और एक बारह। और इसका डिब्बा का हर भाग भी देखिएगा तो बारह ही होगा, यानी किनारा जितना भी होता है बारह होता है। तो घन का प्रत्येक किनारा क्या हो जाएगा, बारह। इसका होता है एक घनाभ की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई है तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है, ये है सूत्र दिया गया है, ठीक है। टू इंटू एल बी जोड़ बी एच जोड़ एच एल, ये सूत्र हो गया, ठीक है। उन्नीस नंबर में है एक घनाभ की लंबाई लंबाई एल है, बी है और एच है, तो इसका क्या हो जाएगा, तो इसका सूत्र हो जाएगा two H into L plus B हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से अगला मैं बताऊंगा, इसका भी घनाभ के विकर्ण की लंबाई, ये हुआ सूत्र हुआ, ठीक है, L square plus B square plus H root under इसका सूत्र होता है। विकर्ण का सूत्र क्या होता है, L square plus B square plus H square है। तो अगला दिन मैं बताऊंगा, इक्कीस नंबर से बताऊंगा, ठीक है। अगर आपको एक बात ध्यान से सुन लीजिए कि अगर आपको विज्ञान यानी विज्ञान में जो ये सब न्यूमेरिकल क्वेश्चन है इसका भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिएगा। क्या आपसे ये सब फिजिक्स का जितना भी हिसाब है, ठीक है, ये सब जो देख रहे हैं न्यूमेरिकल सब, क्या आप लोगों से बन जाता है? अगर नहीं बनता है तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, विज्ञान का भी बता दूंगा और विज्ञान में भी आप फुल में फुल मार्क्स ला सकिएगा। और एक चैनल होगा इंग्लिश मैथमेटिक्स डॉक्टर, उसे आप सब्सक्राइब करने ना भूलें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा। इसके अलावा कोई भी वीडियो की जरूरत होगी तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, लेकिन एक चैनल होगा उसे सब्सक्राइब करने नहीं भूलना है, और इस चैनल को तो आपको सब्सक्राइब करना काफ़ी अनिवार्य है।